ममता काले, she's taking the moral high ground, वो कह रहे हैं कि हम सब और बिल्कुर ठीक कह रहे हैं एक point पर, कह रहे हैं मैं किसी पर सवाल नहीं उठाओंगे लेकिन हम सब एक सब आश्वरे जी धन्यवाद, जो बाते आभी बोली हैं, कंचना जी ने बहुत अच्छी बाते बोली हैं, और एक महिला ह की बात हो रही है, बच्चीयों की बात हो रही हैं, तो इतनी गुसे में उत्तेजित हो जाती हैं, कि वो केवल और केवल अपनी नेताओं को बचानी की पूरी काम कर रही होती हैं, वहाँ पर समस्या का विशय हो जाता है, और वही पर जो साज्या जी ने बोला, वो बोला कि नहीं चीखने चिलाने के आवशक्ता नहीं है हम बेटियों के बारे में बात कर रहे है हम बलतकारियों के साथ क्यों खड़े है हम दुराचारी व्याभिचारियों के साथ क्यों खड़े है तेरा बलतकार मेरा बलतकार के हम बात ही क्यों कर रहे है और मुझे उन नेताओं से भी जरूर बात करनी है और उन नेताओं से क्या मैं अखिलेश यादव जी से बोल रही हूँ कि आप भी हमारे भाई हैं आप भी इस देश के बेटे हैं इस देश ने अखिलेश यादव को अखिलेश यादव बनाया मुलायम सिंभ जी को मुलायम सिंभ जी बनाया उनके ओपर पुरा सम्मान है हमारा लेकिन ये बोलना कि DNA टेस्ट कर आओ नवालिक बच्ची का दुराचार कर देता है और उसके être मोहिद खान भी कर देता है जिसके अभी फोटो दिखाई दे रही है और कहा जाता है कि अब DNA टेस्ट कराया जाए मतलब वो नवालिक बच्चियां जूट बोलेंगी उन बच्चियों के ओपर आपको भरोसा नहीं है हम सब के घर में बेटियां है और बेटियों के नयाए के बात हो रही है नेहा यादव एक बार नवाब सिंग यादव का नाम तो ले लीजी अपने मूसे दरिंदा है उसने बेटी के साथ दुराचार व्याविचे व्याभिचार किया है वो गिरफतार तो है लेकिन DNA टेस्ट की बात नहीं होती है हम बच्चियों के साथ खड़ें बोलो ना नहाय आदब बोलो कि अखिलेश यादब जी ने जो बोला गलत बोला दिंपले आदब जी अभी तक क्यों चुप है इस पर बोल दीजिये आप दियने टेस्ट की आऊशकता होगी कैसे बचेंगी बेटियां ये तेरा रेप मेरा रे बोलेगा दिस इस नोट आओ डिबेट मैम जब आप बोलेंगी जब आप बोली शुरू में सोला मिनिट आप कोई नहीं बोला मैम आप बोली साड़े चार मिनिट बोली है नो वन स्पोई नहीं बोला ममता जी को बात कटम करने दीजे और फिर आप अपना व्यूपोइंट तीना जी मैं आ रहा हूँ मैं स्वेदा जी I am coming to you मैं ध्रनेवाद धर्यमा जै मैं बहुत जल्दी से बोलना चाहती हूँ कि ये मानसिक्ता से हमें निकलना पड़ेगा कि लड़कें लड़कों से गलतियां हो जाती है हमें ये बोलना पड़ेगा कि लड़का है, खबरदार इसने ऐसा किया और अगर इसने किसी बेटी की तरफ आख उठा के देखा, दुराचार तो दूर की बात है हम इसको छोड़ेंगे नहीं, वहाँ पर कोई political party नहीं होती है वहाँ पर कोई अपना पराया नहीं होता है, दोशी है वो बेटियों का तो फिर इस पर क्यों आप लोग बात नहीं कर सकते हैं और बाइदवे, मतलब अगर हम party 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 की बात करने लग जाएं तो अभी जो नहाई आदफ कह रही है कि हमारी party बड़ी पाक साफ है, नहीं है नहीं है नहीं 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 जी दो सब से जादा cases तो मेरे finger tips पे हैं, जो मैं यहीं बैटे बैटे आपको गिना दूंगी और आश्वरे जी आपको अपनी debate एक्सेंट करनी पड़ेगी, तो इस तरीके का moral high ground मत लीजी आप, प्लीज आप महिलाएं, ये मत भूलिया, महिलाओं के ओपर बात कीजी आप, महिलाओं के नयाएं के ओपर बात कीजी आप, ये ऐसा नहीं होता है, विदेश जा रहें, य नहाँ जा रहें, ये कर रहें, वो कर रहें, मैं कहती हूँ, कि उत्तरफदेश के मेरे जो दोनों युवाब भाई थे ना, जोनों ने एक साथ मिल करके चुनाओ लड़ा था, राहुल और अखिलेश जी, दोनों साथ में आएं, दोनों साथ में आएं, और बोलें, कि नहीं ये गलत है, ये गलत है, लेकिन इन जो ये दुराचारी, इनका नाम को अपने मूझ से लें, आप तो आप भी नहीं लेते हैं, नहाँ आदब समाजबादी, पार्टी, वाई कांट यू जिस से, कि गलत है, हम आप नहीं बोलें, अब बोलें, नहाँ जी प्लीज बोलें, श आप इस देश के नेताओं को ये भी सोबा नहीं देता, कि जब आई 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 टी बीएच्चु में ग्यांग रेप जैसी घटना होती है, उन्हें बचाने के लिए मद्ध प्रिदेश का चुनाव प्रचार कराएं, और जब वो जेल से छूट करके आएं, तो उन्हें फू आप पास ही चड़ा दीजिए, जो सजा देनी है दीजिए, लेकिन एक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लोगों को बचाने का अनावश्यक प्रियास मत कीजिए, यहां बैटे हुए कुछ लोग जो नया प्रिये बनने का ढोंग कर रहे हैं, वो ढोंगी लोगों को मैं बत आना चाहती हूं कि बलातकारी किसी पार्टी का हो, वो किसी भी पार्टी में रहता हो, पर है वो भेडियाई, जैसा कि अश्वेरे जी की डिबेट में भी उन्होंने पहले ही सुरात में कहा, कि हम किसी भी पार्टी का छोड़िये, मैं तो दो नाम लेता हूं, आप लेकिन आप ये तो पताईए कि नवाव सिंग यादव और मोहित खान कौन है मैम मैम रेपिस्ट हैवान होता है वो पार्टी डिवाइड से नहीं होता है वो पार्टी से डिवाइड नहीं होता है स्टेट से डिवाइड नहीं होता वो धर्म से डिसाइड नहीं होता उसने जो हैवानियत का कृत्त किया है उससे डिसाइड होता है एक ये है जो समाजवाधी पार्टी के साथ खड़े है और बराबर है जो बीजेबी के नेताओं के साथ खड़े है बराबर है जो कॉंग्रेस के नेताओं के साथ खड़े है पा आप अगर एंकर है तो आपको सवाल पूछना चाहिए मेरे को आपका सर्टिफिकेट में चाहिए मेरे को आप बताई आप क्या किया रहा है आपको हिंदी समझ आती है नहीं आपके माद्डी स्पीक इन इंग्लिश अगर आप इंग्लिश बहतर समझती है आप इमादा है आपको एक सवाल पूछना चाहिए आपको एक सवाल मुझसे पूछे मैं जवाब देने को तियार बैठी हूँ मैं आपको आपको सवाल मुझसे पूछे मैं जवाब दिया है कौन सवाब दिया है आपको मैंने कहा दर्शुको off can i have Tina ji Priyanka ठीना जी, प्रियांका जी and श्वेता संध्या जी, all three non-political leaders, शाजिया जी आ रहा हूँ मैं इतना कहा रहा हूँ दर्शिक को 60-40 me and then to all these three ladies simple सी बात है निहा यादव जी जितना बोलने उनको defend करना है मुहित खान और नवाब सिंग यादव को मैं जैसे ही बोलता हूँ बोलता है एश्वरा तुम्हें बोलना नहीं है मैं कहा रहा हूँ भई, BJP में सपा में, Congress में आमाजमी Party में TMC में, NCP में आप हर एक Party ले लिजे अरे जब देश का कोई जिला ऐसा नहीं है स्टेट छोड़ी ये जिला ऐसा नहीं है जहां पे रेप की घटना रेजिस्टर ना हो तो Party कैसे होगी नेता कौन है हमारे समाज से तो निकले हूँ है न तो कौन से नेता होंगे नेया जी आपका ओडियो नहीं जा रहा है रेलाक्स कीजे अभी मैं क्या क्या रहा हूँ कौन से नेता नेता समाज से निकले है जैसा समाज होगा वैसे नेता होंगे लेकिन जिनको जिम्मेदारी दी है राहुल गांदी कॉंग्रेस नरेंद्र मोधी, अमिच शा, बीजेपी अखले शादव समाजवादी पार्टी अर्विन केजरिवाल तो चलिए जेल में है मनीश शोदिया जेल से बहार है आजकल आज उनके दो आदमी बहार आएं जेल से आमादनी पार्टी NCP, TMC, ममता बैनर जी ये सारे दल RJD ते जिस्वी आदव उनके तो घर की बेटियां बेहने उनकी राजनीती में वो उनको तो आगे खड़े हो के बोलना पड़ेगा हाँ राजनीती में हमने देखा है विनिबिलिटी यानि जीत जीत और जीत इस दी ओनली फैक्टर जिस पे शाजिया जी टिकिट दिया जाता है लेकिन क्या ये अगर फैक्टर हो जाए जैसे करॉप्शन फैक्टर बनाता चौदा में मैं लगातार बोल रहा हूँ महिला सुरक्षा अगर इशू बन जाए तो क्या ये सारी नेत्रियां चुप रह पाएंगी जया आमिता बच्चन स्पीकर के ओपर बॉड़ी लैंगुज पर सवाल उठा सकते हैं बंगाल की बेटी पर चुप है चतिसगर की बेटी पर चुप है महराश्च्रा की बेटी पर चुप है कन्योज की बेटी पर चुप है क्यों? क्यों? अयोध्या की बेटी पर चुप है उत्राखन की बेटी पे चौप है, आप तो नहीं बोलेंगी सपा की नेत्री, मैंने तो सारे देश की चुनंगे ना दिये, लेकिन चुप हैं ये, क्यों? कि इस पे बोलूंगी तो उस पे भी बोलना पड़ेगा, उस पे बोलूंगी तो उस पे भी बोलना पड़ेगा, इस से अचा चुप रहा हूँ, and that's wrong, ये हमको नेड़ने लेना है, कि हमारा नेता कौन होगा?